कोरोना वारिस का खत्रा दिन बदिन बढ़ता जा रहा है ऐसे में कोरोना वारिस की वैक्सीन का अब तक ना बना संकट को और भी बढ़ाने जैसा है हला की कहीं देशों से इसके बनने को लेकर दावा किया गया है लेकिन अब तक किसी भी कंपनी को भी इसमें पूरी तरह सफलता नहीं मिल पाई है ऐसे में भारत के और से अब कोरोना वैक्सीन बनाने का दावा किया गिया है मीडिया रिपोर्ट के नुसार भारत के पहले स्वदेशी COVID-19 के टीके को भारती औशदी महा नियंतरक से इंसानों पर परिक्षन करने की मंजूरी दे दी गई है बताया ज़ा रहा है कि कोवैक्सी नामक टीके को भारत बायोटेक ने भारती और विज्ञान अनुसंधान परिशद और राश्ट्रे विशानु विज्ञान स्थान के साथ मिलकर तयार किया है यही नहीं बताया है कि देश में अगले महिने से स्टीके का पहले और दूसरे चरण का परिक्षन शुरू कर दिया जाएगा